Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं ATGL के बारे में, Adani total gas limited. Last दो तीन दिन में फिर से इस पर बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, मैंने आपको पहले से सेलिंग के लिए दिया हुआ है और सेम ही स्टॉक है। तो एक बार मैंने ऑलरेडी आपको पहले बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया था, तो अगर आपको देखना है एक बार आप सर्च करना यूट्यूब पर ही Adani total gas by sharemarketwithanmol, तो आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे स्क्रॉल करके देखना, आपको वीडियो मिल जाएगा। तो जो वीडियो दस बारह पंद्रह मिनट का होगा वो जाकर चेकआउट कर लेना। मैंने पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है इस स्टॉक को, आ, पूरा मैंने ऑलरेडी आपको कहा था शॉर्ट टर्म के लिए खत्म स्टॉक है, शॉर्ट टर्म के लिए कोई मतलब नहीं बनता है, चाहे ये वाला सेलिंग हो चाहे ये वाला मोमेंटम हो, इसमें जब भी होगा पंप एंड डंप ही होगा, नॉर्मल मोमेंटम आपको नहीं देखने के लिए मिलने वाला है। ये मैंने आपको ऑलरेडी कहा हुआ है। बाकी बहुत सारे लोगों का होप है, मैंने जब जब इस पर वीडियो दिया है तो वहाँ पर नेगेटिव कमेंट्स ही देखने के लिए मिले हैं कि ये तो ग्यारह सौ जाएगा, बारह सौ जाएगा, अडानी ये करने वाला है, अडानी का बाप ये है, वो पता नहीं क्या, मतलब अलग अलग चीज़ें, अलग अलग लोग अलग अलग बातें करते रहते हैं। क्योंकि देखिए हर कोई अलग अलग न्यूज़ देख रहा है, कोई कहीं से देख रहा है, कोई कुछ देख रहा है, ना प्राइस से किसी को मतलब है ना किसी को चार्ट से कोई लेना देना, सिंपल सी बात है। मैंने आपको पहला सेलिंग दिया था करीब एट फिफ्टी एट सिक्सटी के लेवल पर, और जब से मैंने दिया हुआ है आज तक उस लेवल के ऊपर नहीं गया। यहाँ पर जिस दिन बाइंग आया था जाकर देख लेना, डेट चेक कर लेना ये कौन सा डेट है। इस डेट को आपको दो वीडियोस दिखेंगे, मेरे इसी चैनल पर आपको दो वीडियोस दिखेंगे, उस दिन जाकर देख लेना मैंने क्या कहा था। मैंने बहुत क्लियरली कहा था ये बाउंस आया है। इसके पहले जब मैंने वीडियो दिया था मैंने आपको तब कहा था कि इसमें जब भी होगा पंप एंड डंप होगा, तो किसी को कुछ मिलने वाला नहीं है। तो अगर आप पंप एंड डंप में ये सोचोगे कि वो ऊपर चला जाएगा तो सबसे बड़े गधे आप ही हो, उससे ज़्यादा कोई बेवकूफ़ हो नहीं सकता, क्योंकि जिसमें किसी को कुछ मिला नहीं है तो वहाँ से कंटिन्यू होगा कैसे, सिंपल सी चीज़ है। तो अगर ये ऊपर जाता भी है, अगर यहाँ से पाँच परसेंट और ऊपर जा रहा है, तो एक चीज़ याद रखो, ये आपको सिर्फ एग्जिट दे रहा है। अगर आप में थोड़ा बहुत दिमाग है, थोड़ा बहुत अगर आप सोच पाते हो अपनी बुद्धि से भी, तो यहाँ पर एग्जिट कर लो, क्योंकि आने वाले टाइम में ये लो ब्रेकडाउन हुआ तो हम फिर सेलिंग के लिए जाने वाले हैं। जब सेकंड वीडियो मैंने दिया तो ये नेगेटिव क्लोज हुआ, तो मैंने क्लियरली कहा था कि यहाँ से इसके ऊपर जाने के चांसेस थोड़ा सा कम है। गलती से भी अगर ये ब्रेकडाउन हो, अगर आपको लगता है कि ग्यारह सौ चला जाएगा, बारह सौ चला जाएगा, बहुत अच्छी बात है, बारह सौ नहीं दो हज़ार चला जाए, कोई दिक्कत नहीं, मेरा क्या जाता है वहाँ पे, राइट। लेकिन गलती से भी अगर अब ये वाला लो ब्रेकडाउन हो तो इसको निकाल देना आप, क्योंकि इसके बाद आपको ये डायरेक्टली सेवन ट्वेंटी के आसपास दिख जाएगा। ये वाला लो अब डिफेंड नहीं होने वाला, एक बार रिटेस्ट हो चुका है यहाँ पर जो इसने रिवर्सल दिया था। अब कम से कम आपको ये लो दिखेगा और उसके बाद अगर ये ब्रेकडाउन होगा तो हम करीब सिक्स सिक्सटी से लेकर सिक्स फोर्टी की तरफ जाने वाले हैं, ठीक है। मैं आपको कन्विंस नहीं कर रहा हूँ कि स्टॉक को सेल कर दो, मैं जस्ट आपको एनालिसिस दे रहा हूँ कि कैसे स्टॉक बिहेव करता है, कैसे चार्ट पैटर्न बिहेव करता है। तो अभी के लिए अगर आप देखोगे, मुझे नहीं पता था कि ये बाइंग आएगा, ना ही किसी को पता था, ना ही किसी का इतना हिम्मत है कि वो इस लो पर इसको बाय कर ले। सिंपल सी बात है। जैसे यहाँ पर ये कंटिन्यू गिरते हुए मार्केट में यहाँ पर आकर कौन खरीदने वाला है, किसको पता है कि यहाँ से बाइंग होगा, क्योंकि आज ये लेवल लगा हुआ है तो आपको पता है कि यहाँ पर सपोर्ट मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर सपोर्ट लिया, बाउंस कर गया। ये लेवल मैंने कोई आज तो लगा कर दिया नहीं है, ये मैंने उस दिन लगा कर दिया था जब यहाँ पर स्टॉक ट्रेड कर रहा था।
मुझे कैसे पता कि यहाँ से बाइंग आएगा, समझ रहे हो? तो ये चार्ट की बात है, ये चार्ट आप जब देखना सीख जाओगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि यहाँ से इसको डायरेक्टली भी ब्रेक कर सकता था, ठीक है। जैसे यहाँ से कंटिन्यू चलता हुआ आया, यहाँ पर आकर सपोर्ट क्यों लिया इसने? यहाँ से कंटिन्यू गिर रहा था तो ये कंटिन्यू भी जा सकता था सिक्स एटी, सिक्स सिक्सटी के लेवल तक, यहाँ पर आकर सपोर्ट क्यों लेता है? तो ये डिमांड और सप्लाई का गेम है, ये चीज़ समझो, ठीक है। अगेन मैं बोल रहा हूँ, यहाँ से ऐसा नहीं है बाइंग नहीं आ सकता, बाइंग आ सकता है। कहाँ तक जा सकता है? सेवन एट्टी के लेवल तक जाएगा। मैंने आपको पहले भी कहा था, जब ये पहला कैंडल बनाया तभी मैंने कहा था कि इस रेंज से ऊपर अगर आप सोच रहे हो तो इस रेंज से ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम है। ये रेंज तक ही बाउंस बाउंस करेगा, उसके बाद फिर आपको सेलिंग दिख जाएगा। अभी सेम चीज़ दिख रहा है और मैंने आपको पहले भी ये चीज़ कहा हुआ है कि एक दो परसेंट, एक दो परसेंट, एक दो परसेंट इसी टाइप से गिरेगा ना, आपको पता चलेगा। मतलब वही बात है कि मार पड़ रही है और पता भी नहीं चल रहा है कि मारा किसने है, वो वाली कंडीशन है। क्योंकि हर दिन आधा एक परसेंट गिरना है तो आधा एक परसेंट किसी को ज़्यादा लगता भी नहीं है, और गिरते गिरते किसी के हज़ार रुपये का बाइंग है, किसी का आठ, किसी का नौ सौ का बाइंग है, किसी का ग्यारह सौ का बाइंग है। आप कमेंट्स चेक करो, लास्ट वीडियो के भी चेक कर लो या उससे पहले के कर लो, ठीक है। ये कंडीशन है। लेकिन अभी भी लोग क्या बोल रहे हैं कि अडानी को ग्रीन चिट मिलने वाला ही है, कुछ भी हो जाएगा ना तब भी बहुत रेयर चांस है कि स्टॉक ऊपर जाने वाले हैं। अगर आपने यस बैंक देखा होगा, आपने सुबेक्स देखा होगा, आपने प्रीवियस टाइम में अगर आर पावर देखा है, आर इंफ्रा अगर आपने देखा है, अडानी सॉरी अनिल अंबानी ग्रुप का अगर आप स्टॉक्स देखोगे, या जो स्टॉक न्यूज़ बेस्ड जब फॉल हुए हैं उन स्टॉक्स को अगर आप देखोगे जो आज नाइन्टी परसेंट, एट्टी परसेंट डिस्काउंट पर हैं, तो वो कोई ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली ऐसे रॉकेट जैसा ऐसा गिरे थे। पहले एक बार गिरते हैं, फिर किसी एक लेवल पर सपोर्ट बनाते हैं, ऊपर जाते हैं, फिर वहाँ से सेकंड टाइम फॉल करते हैं, फिर नीचे आते हैं। तो वो आखिरी तक आपको होप देते रहेंगे। जो यस बैंक के साथ हुआ था, यस बैंक के साथ क्या हुआ था, लोगों ने पचास रुपए के लेवल पर तक बहुत हैवी क्वांटिटी में बाइंग कर रखी है, राइट, और आज भी लोग खरीद रहे हैं उसको। तो चार गधे तो आज भी आपको मिल जाएंगे उसको खरीदने वाले, सेम इंटेंशन के साथ कि एक एक हज़ार रुपये का स्टॉक है, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो फिलहाल स्टॉक नेगेटिव है, स्पेशली शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के तो लिए नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग करना चाहो तो फिर भी बात बन जाएगा। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए स्टॉक बिल्कुल भी नहीं है। कभी भी अगर आपको इसमें पंप मिलता है तो वहाँ पर अपनी क्वांटिटीज़ को एग्जिट करने के लिए प्लान कर सकते हो। बाइंग के लिए ना मैंने रिकमेंड कभी किया है, ना ही मैं कभी करूँगा। मैंने ऑलरेडी आपको पहले भी कहा था, मैं आज भी बोल रहा हूँ, आप मर्जी जितना नेगेटिव कमेंट्स कर लेना। मैंने आपको जिस लेवल पर दिया था वहाँ से आज 15% डाउन है। दो महीने ख़राब कर चुका है लोगों के, दो महीने और 15% एक शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए जो वैल्यू रखता है वो उसी को पता होगा जो डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करता है। जिसको गैम्बल करना है कि हमने आज ले लिया, जब प्रॉफिट में आएगा तब निकालेंगे, उसके लिए कोई मतलब नहीं बनता है, उसके लिए उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट जो एक्चुअली शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करता है उसको पता है कि 15% और दो महीने का क्या वैल्यू होता है कि दो महीने आप अपना एक लाख, दो लाख रुपए इस स्टॉक में लगा के रखो और वो स्टॉक एक तो पंद्रह परसेंट सबसे पहले फॉल कर चुका है, सेकंड चीज़ ये दो महीने ख़राब कर चुका है, ठीक है। तो मेरा व्यू तो ऑलरेडी करेक्ट है जो मैंने आपको कहा था शॉर्ट टर्म के लिए। बाकी मैंने आपको पहले भी कहा है, मैं आज फिर रिपीट कर दे रहा हूँ, मिनिमम 600 का लेवल और 500 का लेवल तो आप बहुत आसानी से देख रहे हो आने वाले टाइम में। आज नहीं होगा, मैंने पहले भी कहा था, शायद आज ना हो, छः महीने बाद हो, एक साल बाद हो, ये लेवल आपको बहुत आसानी से दिखेगा देखने के लिए। जैसा मोमेंटम है, आप ये तो बोलोगे नहीं कि शार्प सेलिंग होगा, एक एक दो दो परसेंट गिरता हुआ आ रहा है, एक एक दो दो परसेंट गिरता रहेगा, हो सकता है छः महीने बाद आपको इस लेवल पर देखने के लिए मिल जाए। क्यों क्यों नहीं हो सकता? अगर आप उसका रीज़न दो तो अलग बात है, क्यों हो सकता है उसका रीज़न मैं दे सकता हूँ ऑलरेडी, क्योंकि 1200 के लेवल से 700 तो हो चुका है, राइट। ऐसा नहीं है बीच में बाइंग नहीं आया, जब आप बड़ा चार्ट देखते हो तो आपको लगता है सेलिंग आया, लेकिन अगर आप जूम करके देखो तो आपको दिखेगा यहाँ पर बाइंग आया है, ये बाइंग आ गया, यहाँ पर बाइंग आया है, फिर यहाँ पर एक अच्छा बाइंग आ गया था, यहाँ पर बाइंग आया था। बट अगर आप ओवरऑल फ्लो देखोगे, ओवरऑल स्लोप देखोगे तो वो कहाँ जा रहा है, सिंपल सी बात है, वो नेगेटिव जा रहा है। तो यहाँ से 200 पॉइंट फॉल करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर हम फाइव थर्टी फाइव फोर्टी की बात कर लें तो सिर्फ 200 पॉइंट गिरना है। 200 पॉइंट में अगर आप हर दिन का ले लो कि हर दिन सपोज 7 या 8 पॉइंट भी गिर रहा है तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला इसको फॉल करने के लिए। तो ये कंडीशन है, ठीक है। तो अगर आप एवरेज मान लो 4-5 पॉइंट डेली का फॉल, तब भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। तो ये चीज़ है। तो इसलिए मैंने कहा कि बहुत जल्द आपको ये लेवल्स मिल जाएंगे। मैं डायरेक्टली नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन हाँ यहाँ तक तो आ जाएगा आराम से। इसके बाद देखते हैं कहाँ जाएगा, ठीक है। स्टॉक नेगेटिव है, कभी भी बाउंस करता है, अगर आप अभी नहीं निकाल रहे हैं, कभी भी बाउंस करे तो वहाँ पर प्लान कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी। मेरे अकॉर्डिंग शॉर्ट टर्म बाइंग यहाँ पर नहीं होगा। Mid term long term buying के लिए भी मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ इस स्टॉक को, और ना ही किसी भी स्टॉक को अडानी ग्रुप के। अगर आपको देखना है अडानी पावर, अडानी पोर्ट देख सकते हो, वो भी अगर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट पर मिलते हैं तब प्लान करना, अदरवाइज उसमें भी प्लान मत करना। मैंने अडानी पावर आपको I think डेढ़ सौ या दो सौ के लेवल पर दिया था, तो मैं उस टाइप की लेवल्स पसंद करता हूँ। अगर इस टाइप का ग्रुप है जहाँ पर ऐसी न्यूज़ चल रही है या इन टाइप का बिहेवियर है प्राइस एक्शन का, तो वो जितने ज़्यादा डिस्काउंट पर मिले उतना ज़्यादा अच्छा। और उसके बाद अगर वो ऊपर चला जाए तो गलती से भी उस स्टॉक को मत देखो। मैंने पहले भी कहा है, अभी भी रिपीट कर रहा हूँ, मेरी स्टॉक्स में ये लिस्ट नहीं है। इन स्टॉक्स को मैं उस लिस्ट में रखता हूँ जो सेलिंग के लिए मैंने दिए हुए हैं। अडानी ग्रुप के सारे स्टॉक्स, कोई भी एक, एक सिंगल स्टॉक भी मेरे बाइंग लिस्ट में नहीं है जिसको हम बाइंग के लिए डेली देखें या एनालिसिस करें, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, स्टॉक नेगेटिव है तो उसके अकॉर्डिंग ही ट्रेड करिए। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.